Bhanwar Meghwanshi एक सामाजिक और राजनीतिक कार्यकर्ता हैं। उनका जन्म 1975 में भीलवाड़ा जिला राजस्थान में हुआ। Bhanwar की पढ़ाई भगवंत यूनिवर्सिटी अजमेर में हुई और वो कुछ समय एक स्कूल टीचर रहे। फिर उन्होंने डायमंड इंडिया एक मासिक पत्रिका का गठन किया और उसके एडिटर रहे। Bhanwar आज बहुत सारी ग्रासरूट संस्थाओं के साथ जुड़े हैं जो न्याय के लिए लड़ रही हैं और वो Shunya Kaal नाम की वेबसाइट के एडिटर हैं और उन्होंने कई किताबें लिखी हैं।
नमस्कार Bhanwar जी, आपका Ahimsa Conversations में स्वागत है। बहुत सालों के बाद मुलाकात हुई।
नमस्कार।
नमस्कार।
जी नमस्कार रजनी जी, बहुत वाकई बहुत सालों के बाद, लेकिन आ, मुझे लगता है कि मुलाकात यूँ रूबरू हम आ, ऐसे हो रहे हैं, बाकी तो <laughs> आपके विचार से और किसी न किसी माध्यम से तो बात पहुंचती रहती है,
पहुंचती रहती है। और हम ग्रुप्स में तो पीछे एक दो बार जूम पे भी मिले। तो Bhanwar जी, आ, शुरुआत हम सभी के साथ इसी सवाल से करते हैं कि बचपन में या मतलब जिंदगी के किसी भी दौर में सबसे पहली आपकी अहिंसा की क्या यादाश्त हो, असूल की या अनुभव की या उसके विपरीत की भी?
जी जी बिल्कुल। आ, मुझे लगता है कि अ, अहिंसा और हिंसा की जो शब्दावली है, इससे परिचय थोड़ा बाद का है। मतलब बहुत शुरू में ऐसा कोई सीधे सीधे वर्गीकृत शब्द हमारे पास नहीं थे। हाँ, घर में एक माहौल था। आ, मेरे पिताजी बचपन में ये सिखाते थे कि कहीं पिट के नहीं आना है, अगर कोई दो मारे तो दो वापस मार करके जरूर आ जाना है। तो ऐसे शुरुआत होती है। और मैं तेरह साल की उम्र में एक ऐसे संगठन में चला गया जहां हमें ये सिखाया गया कि अहिंसा कायरता है, अहिंसा कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। तो लाठी चलाने का अभ्यास, हथियार चलाने का अभ्यास, और ये कि वहां ये बातें होती थी कि भारत की अहिंसा की वजह से भारत गुलाम हुआ। खास तौर पे उसके लिए सम्राट अशोक को जिम्मेदार ठहराने की बात होती थी कि अगर कलिंग के युद्ध के बाद सम्राट अशोक ने अहिंसा का व्रत नहीं लिया होता तो शायद भारत की तस्वीर कोई और होती। और फिर उस बात को वहां से शुरू करके और आजादी के आंदोलन तक लाया जाता था कि आजादी के आंदोलन में महात्मा गांधी ने भी अहिंसा का दामन थामा और वो भी एक कारण था कि उसकी वजह से भारत के ये जो व्यापक समाज है, उसको इस अहिंसा का बहुत मूल्य चुकाना पड़ा। तो हम तो पुरुषार्थ की बात कर रहे थे, एक तरीके से वो बातें कर रहे थे जो अहिंसा के मूल्यों के समर्थन में नहीं थी, बल्कि वो उसकी आलोचना में थी। तो दो तरीके चीजें तो ये थी। और तीसरा फिर मुझे लगा कि क्योंकि हम बहुत ऐसी चीजें भुगत रहे थे, एक जातिगत उत्पीड़न, छुआछूत, भेदभाव, इन सब चीजों में भी एक छुपी हुई हिंसा जो थी वो उसके हम एक तरीके से प्रभावित लोगों में से थे, अफेक्टेड पर्सन में से थे। तो ये दो तीन कारणों से मुझे लगता है कि मेरा परिचय हिंसा से पहले हुआ है और बाद में अहिंसा जो है, ये अहिंसा का मूल्य मुझे तब समझ में आया जब मैं खुद बहुत प्रकार की घृणा के से प्रभावित हुआ, अफेक्टेड हुआ, तब मुझे लगा कि ये मारने काटने का मामला नहीं है, ये केवल मारकाट का होना या मारकाट का नहीं होना हिंसा और अहिंसा नहीं है।
Bhanwar जी, ये कौन सा संगठन था जिसका आपने जिक्र किया और आप पहले बचपन में उस वहां पर कैसे शामिल हुए? और दूसरा, अभी आपने जो जिक्र किया कि बचपन से छुआछूत की जो हिंसा है उसका आपने अनुभव किया, थोड़ा उसके बारे में और बताइए कि आपको मतलब ये किस उम्र में ये बोध हुआ होगा या ये ऐसी फीलिंग आई होगी कि हमारा परिवार अछूत माना जाता है, थोड़ा इसका विस्तार से बताइए और ये संगठन के साथ आप क्यों और कैसे जुड़े?
आ, आ, जाति का जो अनुभव है, छुआछूत का अनुभव, ये तो बहुत बचपन से हमारे यहाँ आ जाता है, आ, क्योंकि आ, जैसे ही हम समझने लगते हैं तो हमें ये एहसास कराया जाता है कि थोड़ा दूर बैठना है, पानी पीना है तो ऊपर से कोई पानी पिला रहा है, स्कूल में जा रहे हैं तो आपको अगली लाइन पंक्ति में बैठने के बजाय कोशिश की जाएगी कि पीछे की पंक्ति में बैठें, खाना खा खा रहे हैं बच्चे तो वो कहेंगे कि थोड़ा दूर आप बैठिए। और चूंकि बचपन से ये तय हो जाता है कि किन घरों में हम घुसेंगे, किन जगहों में हम जाएंगे, किन चबूतरों पर हम बैठेंगे, किन मंदिरों में हम जाएंगे। आपको ताजुब होगा कि अब अब मेरी उम्र फोर्टी सेवन हो गई है, लेकिन बचपन से लेकर के अब तक मैं जिस गांव में हूँ उस गांव के अस्सी फीसदी घरों की दहलीज को मैंने नहीं लांगा, क्योंकि उसमें वो हमारे किसी पुरखे ने नहीं लांगी और मैंने भी नहीं लांगी। इतना कुछ बदल गया है आज आज कुछ बहुत कुछ बदल गई, चीजें बदल गई, छुआछूत कम हुआ है, उसके बावजूद भी मैं देखता हूँ कि वो जो बचपन में शुरू हुआ वो अभी भी एक तरीके से बरकरार है। तो बहुत बचपन से ये शुरू हो जाता है, जहाँ लोग छोटी-छोटी उम्र में कहना शुरू करते हैं। और मैंने एक तरीके से स्कूल जाने के साथ शुरू हो गया। ये तीसरी चौथी क्लास में हमें समझ में आने लग गया कि हम ऐसी कम्युनिटी से आते हैं जहाँ हमको टच किया जाना ठीक नहीं है। यहाँ तक कहा जाता था कि भाई इनसे थोड़ा दूर रहो, इनके मुंह की हवा नहीं आनी चाहिए, क्योंकि वो हवा से भी आप गंदे हो सकते हैं। तो आप हवा से गंदे हो सकते हैं, आपकी छाया से किसी को तकलीफ हो सकती है, आप किसी को टच करेंगे, आपके स्पर्श से कोई अपवित्र हो सकता है। और ये इतने छोटी उम्र में जब आपको नहीं पता है, मतलब आप खेलना चाहते हैं किसी के साथ, आप घूमना चाहते हैं, आप आपको नहीं मालूम कि कास्ट का सिस्टम क्या है, धर्म क्या कहता है या कुछ भी क्या कहता है, तो ऐसी उम्र में सारी चीज। और मुझे याद है कि मैं छठी क्लास में जब था तो मेरे एक मित्र जिससे मेरा बहुत स्नेह था और हम दोनों उस समय किताबें पढ़ने का हमें नया-नया जोश चढ़ा हुआ था, हमने पढ़ना सीखा ही था और हम अपनी स्कूल की लाइब्रेरी की किताबें ला के पढ़ते थे। मैं पहले पढ़ता, उसको देता, वो मुझे पढ़ता और देता। तो एक मैं उसके यहाँ जाते रहता था और हम चूंकि बहुत ज़्यादा उम्र में नहीं थे, ग्यारह, दस ग्यारह की उम्र में थे, तो हम खाट पर बैठ करके खेल रहे थे और अचानक मेरे मित्र की माँ भागते हुए आई और आते ही उसने कहा उठो उठो उठो, खाट से उठो। और उसने खाट से हमको उठाया, नीचे बिठा, कहा कि नीचे बैठो, और खाट को उसने एक तरफ खड़ा कर दिया। और बाद में मुझे पता चला कि कोई उनके मेहमान आए थे और वो मेहमानों के सामने ये नहीं दिखाना चाहती थी कि एक untouchable कम्युनिटी का लड़का मेरे घर में है और वो हमारी खाट पर बैठा हुआ है, उस पर बैठा हुआ है, चटाई या रजनी इस पर बैठा हुआ है। तो इस तरह के अनुभव फिर बहुत, और मुझे लगता है कि एक अस्पृश्य समाज में पैदा होने की वजह से आपको ये अनुभव हर दिन पता नहीं कितनी बार होता है, ये पता ही नहीं चलता है कि कौन मतलब अपना पानी की मटकी की तरफ आप बढ़ रहे हैं और कई नजरें आपको देखने लग जाती है कि अरे ये छू ना लाए। स्कूल में आप हैं और अपने अपने टिफिन को लोग बड़ा आपसे छुपा करके ले जा रहे होते हैं। बाद के दिनों में मैं जब सरकारी स्कूल में टीचर था, तब मैं साइकिल से अपने स्कूल जा रहा था और दो महिलाएं अपने सर पे टोकरियां लेके चल रही थी और उस टोकरी में रोटियां मतलब खाना था उनका, और काफी दूरी पे चल रही थी, बीच में इतनी जगह थी कि मैं साइकिल से होके गुजर गया। आपको ताजुब होगा कि केवल इस चीज के लिए कि मैं उनके बीच से साइकिल से गुजर गया और उनके सर में जो टोकरियां थी जिनको मैंने छुआ भी नहीं, मेरी छाया भी नहीं पड़ी होगी, उसमें रखा हुआ खाना उनका, उन्होंने कहा कि वो हमारा जो खाना है वो बेकार हो गया, गंदा हो गया है, पवित्र हो गया, और उन्होंने उस खाने को फेंक दिया। और उस पर बाकायदा गांव में चर्चा हुई, पंचायत बैठी। तो ऐसी चीजों के लिए जिस जो अपराध आप करते नहीं हैं, उस अपराध, अनकिए अपराध को आपको हर क्षण भोगना पड़ता है और ये इतना भीतर बैठ जाता है, इतना डर बैठ जाता है कि फिर आप अपनी जाति छुपाने लगते हैं, अपनी पहचान को छुपाने लगते हैं और आप बताना नहीं चाहते हैं कि भाई ये ये मैं बताऊंगा तो इसके बाद क्या मेरे साथ सलूक किया जाएगा, मेरी जाति जैसे पता चलेगी।
जी।
तो तो
वो पंचायत में जो, सॉरी आप बोलिए।
जी जी जी। तो तो मेरा ये जाति का जो अनुभव है, छुआछूत का जो अनुभव है और भेदभाव का जो अनुभव है, ये बहुत प्रारंभिक है। यानी कि मैंने जब समझ, मुझे जब समझ आया कि हम इंसान हैं, उसी के साथ ये भी समझ में आ गया कि हम इंसान तो हैं लेकिन थोड़ा थोड़ा निम्न दर्जे के हैं लोगों की नजर में। हम शायद पूरे इंसान नहीं हैं, हम थोड़े अधूरे से इंसान हैं जिनको छुआ नहीं जाना चाहिए, जिनको साथ में नहीं बिठाया जा सकता है। तो इस तरह का एक तरीके की चीजें शुरू हुई। और बचपन में फिर ये भी देखते थे कि हमारी जो कम्युनिटी के लोग हैं उनसे लोग जबरदस्ती काम करवा रहे हैं, दूर से रोटी फेंक रहे हैं, आ, उनसे उनको कोई भी ऐसी चीज, छोटा मोटा कुछ छोटा अपराध हो गया या कुछ भी बात हो गई तो जब बिना बात के भी पीट रहे हैं। तो ऐसी परिस्थिति में जब हम बढ़ने लगे तो मेरे पिताजी चूंकि इन सब चीजों के खिलाफ एक संघर्ष करने वाले योद्धा के रूप में रहे, उन्होंने बहुत लंबे समय तक संघर्ष किया। तो वो हमको बचपन से ये सिखा रहे थे कि अन्याय नहीं सहना है, मारपीट नहीं सहनी है किसी की, अगर तुम्हें कोई दो मारेगा तो दो वापस मार करके आना है। और आपको और आश्चर्य होगा कि मेरे पिताजी एक कांग्रेस के कार्यकर्ता और उनकी नजर में वो गांधी और नेहरू को जानते थे। बाबा साहब अंबेडकर के बारे में उनको मेरे से पता चला कि डॉक्टर अंबेडकर कुछ हुए, नहीं तो वो तो, और गांधी जी को गांधी नहीं कहते हैं वो आज भी। आज अब उनकी उम्र 85 के आसपास हो गई है और अब वो कहते हैं गेंदी महात्मा, ये उनका नाम है गेंदी महात्मा। और नेहरू जी उनके लिए बड़े सम्माननीय है, तो वो नेहरू जी पर भजन लिखे हैं उन्होंने और वो उस पर गान भजन गाते हैं। मतलब नेहरू उनके लिए एक, मतलब एक सामान्य पुरुष नहीं है, नेहरू एक ऐसे व्यक्तित्व हैं जो जिन्होंने बहुत कुछ किया। तो इस तरह के चीजों से हम आए, लेकिन उन्होंने हमें सिखाया कि कैसे हमको लड़ना है। तो मेरे लिए वो अहिंसा जो है यूं आती है। और उसके बाद फिर मैं तेरह साल की उम्र का होते होते इसमें Rashtriya Swayamsevak Sangh की शाखा में चला गया।
तो उसमें आपके आपके पिताजी की क्या प्रतिक्रिया थी जब आप RSS की शाखा में जाने लगे?
चला नहीं गया। पाँच छह महीने तक तो देखिए मुझे नहीं समझ में आया कि मैं क्या कर रहा हूँ और उनको ही नहीं समझ में आया, क्योंकि हम स्कूल के ग्राउंड में हमारे भूगोल के टीचर आते थे और वो पढ़ा, वो हमको खेलने के लिए इकट्ठा करते थे, व्यायाम करवाते थे।
कुछ गाना वाना करवाते थे। तो नहीं समझ में आया कि क्या क्या किया जा रहा है। तो उनको लगता था कि बच्चे लोग हैं, सारे इकट्ठा होते हैं और घंटे भर के लिए खेलते। तो वो तो उनको तब समझ में आया जब साल भर बाद वहाँ झंडा लग गया भगवा और मैंने गणवेश पहन लिया नेकर और सफ़ेद कमीज और लाठी लेकर के जिस दिन मैं घर से पहली बार निकला, तब उनका रुख बदल गया। तब उन्हें लगा कि ये केवल खेल नहीं रहे, ये कुछ और खेल चल रहा है। वो समझते थे, मैं तो नहीं समझता था। तो उन्होंने उस समय से मुझे फिर टोकना शुरू कर दिया, रोकना शुरू कर दिया, टोकना शुरू कर दिया। लेकिन मैं तब तक साल भर मुझे हो चुका था और मैं सातवीं क्लास में आते आते पांचजन्य का पाठक बन गया था और मेरे दिमाग में कई चीजें भरने लग गई थी। तो जस जितना पिताजी टोकते थे, रोकते थे, मुझे लगता है कि हाँ ये तो रोकेंगे ही क्योंकि कांग्रेसी हैं, देशद्रोही हैं, ये तो गांधी को मानते हैं, नेहरू को मानते हैं, जिन्होंने देश को बंटवारा किया। तो मेरे को तेरह चौदह साल की उम्र में ये भावनाएं अपने आप घर करने लग गई, क्योंकि वही हर दिन हम सीखते थे, वही बात हम हर दिन करते थे। और वही ये बातें भी शुरू हो गई थी कि Ahimsa जो है वो कायरता है। भारत की हजारों साल की जो गुलामी है उसका कारण भी ये Ahimsa है, क्योंकि कलिंग के युद्ध में अशोक, सम्राट अशोक ने जो Ahimsa धारण किया उसकी वजह से हम कमजोर होते गए और बहुत कमजोर होते होते बाद में आजादी के आंदोलन में गांधी जी ने जो Ahimsa का व्रत लिया और उन्होंने एक तरीके से भारत के बहुसंख्यक हिंदू समाज को कायर बनाने का काम किया। तो Ahimsa मेरे लिए कायरता की परिभाषा के साथ जीवन में शुरू हुई।
फिर
लेकिन इसके बाद इस चीज से परिचय बहुत बाद में हुआ कि Ahimsa की व्यापकता क्या है, क्योंकि शुरू तो ऐसा ही था कि किसी को मारना हिंसा है और किसी को नहीं मारना हिंसा है, और मारना भी हथियार से, बंदूक से या खून खराबा जो है उसकी अनुपस्थिति Ahimsa है। लेकिन बाद में समझ में आया कि हिंसा करने के लिए आपको बंदूक और बम और तलवार की जरूरत नहीं होती है। आप शब्दों से हिंसा कर सकते हैं, आप नजरों से हिंसा कर सकते हैं, आप आप किसी को कैसे देखते हैं, आप उसको कैसे ट्रीट करते हैं, उससे हिंसा की जा सकती है। और चूंकि ये बचपन से ही जातिगत छुआछूत का जो देख रहे थे, जो हमारे को एहसास हो रहा था, उन चीजों की वजह से ये शायद और ज्यादा गहराई से समझ में आया कि कोई अगर आपसे नफरत करता है तो वो ज्यादा हिंसक है या कोई आपको एक ही बार में लाठी से मार दे वो ज्यादा आपको प्रभावित करता है। तो मुझे लगता है कि जब कोई गाली दे करके जाति के नाम पर और अपमानित करता है तो वो लाठी से मारने से और बंदूक की गोली से मारने से ज्यादा प्रभावित करता है। वो हिंसा मुझे ज्यादा महसूस होती है और ये बहुत बचपन से शुरू हो गया और मुझे लगता है कि अभी भी कभी न कभी किसी न किसी रूप में ये हिंसा जो जाति की है, कट्टरता की है, भाषा की है, गाली की है, ये सहन करनी ही पड़ती रहती है।
आपके व्यक्तित्व में कार सेवक का अनुभव क्या भूमिका रखता है और वो कौन से साल की बात है?
आ, मैं 1987 में RSS में जाना शुरू हुआ और फिर मैं धीरे धीरे मुख्य शिक्षक कार्यवाह होते हुए जिला कार्यालय प्रमुख बना और 1990 की जो पहली कार सेवा थी उसमें मैंने हिस्सा लिया। अयोध्या के लिए मैं निकला एक बड़े समूह के साथ और हालांकि मैं पहुंचा नहीं अयोध्या, आगरा के पास टुंडला एक जगह है, वहां हमारी ट्रेन रोकी गई और वहां से हमें गिरफ्तार किया गया और 10 दिन आगरा की जेल में रहने के बाद में जब वहां से रिहा हुए तो पता चला कि मुलायम सिंह की सरकार ने कार सेवा नहीं होने दी और वहां गोली चली और इस वजह से कार सेवा स्थगित हो गई है। तो हम लौट करके आ गए। 1991 में एक नया अभियान चलाया गया, मंदिर सौंपो या गद्दी छोड़ो। तो इस अभियान में हमारे यहाँ भीलवाड़ा, जहाँ का मैं रहने वाला हूँ, उस वहां पर हम जिस रास्ते से होके गुजरना चाहते थे वो मस्जिद के नीचे से गुजरता था। तो प्रशासन ने ये कहा, हालांकि उस समय बीजेपी की गवर्नमेंट थी, हमारा विधायक जो था वो खुद बीजेपी का था, संघ का, का वो खुद भी स्वयंसेवक था। तो हम बहुत जोश में भी थे कि हमारी अपनी सरकार है और हमारा अपना आंदोलन है, तो कौन हमें रोक सकता है। तो जब प्रशासन ने ये कहा कि आपके जुलूस का वक्त और दिन में जो नमाज होती है उसका वक्त एक समय पे है और आप थोड़ा रास्ता बदल लीजिए, तो हम आक्रोशित हो गए। हम का मतलब मैं तो उतना उम्र में नहीं था, लेकिन जो लोग उस आंदोलन में शामिल थे और मैं भी उसमें शामिल था, तो हम सब लोगों ने ये चिल्ला के कहा कि क्या गुलमंडी, गुलमंडी जो इलाका है, क्या गुलमंडी पाकिस्तान में है जहां हम नहीं जा सकते हैं, हम जाएंगे और उसी रास्ते से जाएंगे। तो इस जद्दोजहद में किसी ने पीछे से पथराव किया और पथराव से पथराव के बाद में पुलिस ने लाठीचार्ज किया, लाठीचार्ज के बाद हवाई फायर किया, हवाई फायर के बाद उन्होंने गोलियां चलाई और वो गोलियों से दो ऐसे लोग मारे गए जिसका उस दिन के आंदोलन से कोई मतलब नहीं था, राम मंदिर से भी कोई मतलब नहीं था, और वो किसी भी हिंदूवादी संगठन के सदस्य भी नहीं थे। वो संयोग से बाजार में एक व्यक्ति आया हुआ था गांव से और वो निकल रहा था और उसको गोली लग गई। और एक व्यक्ति दिन में नौकरी करता था, रात में रात में नौकरी करता था, दिन में सोता था। वो सोया हुआ था, बाहर कोई हंगामा सुना, बाहर निकला गेट से और गेट से निकलते गोली लग गई और मर गया। लेकिन संयोग से दोनों ही मरने वाले जो थे वो हिंदू थे, तो उन दोनों को शहीद घोषित कर दिया गया कि राम जी के काम आ गए ये लोग। और फिर उनके अस्थियों को और अयोध्या में मारे गए लोगों की अस्थियों को लेकर के अस्थि कलश हमारे जिले में घुमाया गया। तो वो अस्थि कलश जब मेरे गांव में आया और हमने घर पे खाना वाना उनके लिए बनवाया, तो मेरे पिताजी तब तक हम दोनों एक दूसरे के काफी विरोध में हो चुके थे। आ, मेरे को तो लगता था कि वो एक गलत पार्टी में है और उनको लगता था कि मैं गलत लोगों के साथ हूँ। उन्होंने कई बार कहने की कोशिश भी की कि ये आ, वो वो ये नहीं जानते थे कि ये RSS है या संघ है या Rashtriya Swayamsevak Sangh है। आ, उनको तो जनता पार्टी लगती थी वो, और वो कहते थे ये जनता पार्टी वाले लोग ठीक नहीं है। तो मैं उनको कहता था कि आपकी कांग्रेस पार्टी वाले ठीक नहीं है, आप जानते ही नहीं है इन लोगों को, ये तो बहुत अच्छे लोग हैं, सारे हिंदुओं को ये कर रहे हैं, कोई छुआछूत नहीं है, और आ, मतलब जो जो पाप आपकी पार्टी ने किया उसको ठीक कर रहे हैं ये लोग। तो उन्होंने कहा ठीक है, अच्छा है। तो बाद में जब खाना बना रहे थे तब भी उन्होंने कहा कि देखो खाना बना रहे हो लेकिन मैं जानता हूँ इन लोगों को, ये हमारे घर पे खाएंगे नहीं। और मैंने कहा आपको पता ही नहीं है, ये तो छुआछूत करते ही नहीं, किसी से नहीं करते, किसी का भी खाना खा लेते, आप आज देखिए कि खाते हैं कि नहीं खाते। अब शाम के वक्त में यात्रा आई, उसमें साधु संत थे, सेवा भारती के लोग थे, विश्व हिंदू परिषद के लोग थे, Rashtriya Swayamsevak Sangh के लोग थे। और ये यात्रा का कार्यक्रम पूरा होने के बाद में जब मैंने उनसे खाने के लिए निवेदन किया, रात को लगभग साढ़े नौ बजे की बात होगी, तो मुझे सेवा भारती के जो जिला प्रमुख थे उस समय नंदलाल जी भाई साहब, वो एक तरफ ले गए, कंधे पे हाथ रखा और उन्होंने कहा कि बंधु आप तो जानते हैं कि हमारा हिंदू समाज कितना विषम है, हम तो आपके यहाँ खा लेंगे खाना, कोई दिक्कत नहीं है, आपके साथ एक थाली में खा सकते हैं, आप हमारे यहाँ खा सकते हैं, लेकिन ये जो साधु संत है इनको थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है क्योंकि ये किसी Dalit के घर अभी तक खाए नहीं कभी इन्होंने पहले। तो वो Dalit सब तो इस्तेमाल नहीं करते थे। उन्होंने कहा किसी भी वंचित बंधु के यहाँ इन्होंने खाया नहीं है, तो ये आप ऐसा कीजिए इसको पैक करके दे दीजिए, अगले गांव में जाके खिला देंगे। तो उनका मकसद ये था कि बिना उनको ये बताए कि ये मेरे घर पे खाना बना, हम खिला देंगे। तो मेरे लिए ये बहुत एक तरीके से मुझे शॉक्ड करने वाला अनुभव था।
लेकिन मेरी परिस्थिति आप समझ सकते हैं, मैं बिल्कुल फंसा हुआ था। मैंने अपने पिताजी के सामने बिल्कुल बहुत दावे के साथ कहा कि आप जानते नहीं हमारे संगठन को, हमारे संगठन में कोई छुआछूत नहीं होती है। और दूसरी तरफ ये हो रहा है कि मैं वो संगठन खाने से मना कर रहा है। तो जब खाना पैक करने लगे तो मेरे पिताजी ने फिर पूछा मुझे कि क्या हो रहा है, क्यों नहीं खा रहे? तो मैंने ही अपनी तरफ से बहाना बना दिया कि नहीं नहीं, उनको एक और अगले गांव भगवानपुरा में कार्यक्रम करना है, टाइम नहीं है, इसलिए वो पैक करके ले जा रहे हैं। तो फिर उनको पैक करके खाना दे दिया। और दूसरे दिन सुबह खीर और पूरी जो हमने भेजी थी उनके साथ, वो खीर जिस केतली में रखा गया, वो केतली लौटाने के लिए मेरे मित्र जो उस यात्रा का हिस्सा थे, पुरुषोत्तम क्षत्रिय, वो आए। और चूंकि वो कविताएं लिखते थे और मैं भी कविताएं लिखता था, तो हमारी मित्रता RSS के स्वयंसेवक के होने की तो थी, लेकिन कवि होने की भी थी। और उन्होंने मुझे ये कहा कि मुझे मना किया गया कि मैं आपको न बताऊं, लेकिन मेरे से रहा नहीं जा रहा है, और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके यहाँ से गया हुआ खाना खाया नहीं गया, भगवानपुरा गांव में घुसने से पहले फेंक दिया गया था। भगवानपुरा जा करके रात को दस बजे बाद में ब्राह्मण समाज के जो वैद्य राज जी थे, उनके घर पे खाना बनवा करके खाया गया। तो जब मैंने ये सुना तो मुझे विश्वास ही नहीं हुआ। मुझे लगा कि इतना बुरा वो मेरे साथ नहीं कर सकते। हाँ, उन्होंने नहीं खाया यहाँ, लेकिन वो फेंक नहीं सकते। तो मैंने पुरुषोत्तम जी से ये कहा कि आप झूठ बोल रहे हैं शायद। उन्होंने कहा चल के देख लेते हैं। तो हम दोनों मित्र साइकिल पर बैठ करके देखने गए और मैंने वहां जहां ये फेंका गया वहां कुछ खाने के अवशेष जो बच गए थे वो पड़े हुए देखे, चील कौवे उसको खाने को खाए खा रहे थे, चींटियां थी वहां पर। तब मुझे यकीन हुआ कि उनको मेरे यहाँ खाना नहीं था, इसलिए उन्होंने सीधे मना करने के बाद पैक करके ले गए और पैक करके ले जाने के बाद भी खाने के बजाय फेंक फेंक दिया उन्होंने उस खाने को। तो मैं उसी शाम जहाँ यात्रा थी वहां गया और मैंने वहां कहा कि ये क्यों किया आपने मेरे साथ, क्योंकि मैं तो आपके लिए अयोध्या में जाके मरने के लिए तैयार था और आप मेरे लिए खाना खाने के लिए भी तैयार, मेरे घर पे खाने के लिए भी तैयार नहीं है, तो फिर ऐसे संगठन में रहने का या ऐसा हिंदू राष्ट्र बनाने का क्या फायदा है। तो वो जो सवाल शुरू हुआ उस सवाल का कहीं जवाब नहीं मिला। और थोड़े दिनों बाद में उन्होंने मुझे ये कहना शुरू कर दिया कि आप तो बहुत नकारात्मक होते जा रहे हैं और ये बहुत छोटी सी बात है। तो मैंने उनको कहा ये छोटी सी बात नहीं है मेरे लिए, मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। लेकिन उन्होंने उसका एक बहाना गढ़ लिया। उन्होंने कहा कि वो खाना, पहले तो उन्होंने कहा ऐसा कोई खाना फेंका ही नहीं गया। जब उनको पता चल गया कि वो खाना फेंकने की बात का मेरे पास प्रूफ आ गया है, व्यक्ति है, तब उन्होंने इस बात को ऐसे कहा कि जो खाना लेकर के पीछे जीप में बैठे हुए थे कार्यकर्ता, उनके हाथ से खाना गिर गया, टर्न टर्न पे जब मुड़ी जीप, तो अब जो नीचे गिर गया उस गिरे हुए खाने को हम कैसे खा सकते हैं। तो उन्होंने स्वीकार भी किया तो बहुत एक तरीके से, और अंत में उन्होंने कहा ये बहुत छोटी सी बात है। तो जो उनके लिए बहुत छोटी सी बात थी, फिर मेरे लिए बहुत बड़ी बात हो गई। और मैंने वो नीचे से लगा करके उस समय जो सरसंघ चालक थे रज्जू भैया, उन तक चिट्ठी पत्री लिखी, फिर मैंने इस पर आर्टिकल लिखे, और मैं फिर पूरी तरीके से विरोध में खड़ा हो गया, क्योंकि मैं मेरे लिए वो एक ऐसा घटनाक्रम था जिसको मैं बर्दाश्त नहीं कर पाया। बहुत लंबे, बहुत लंबा समय लगा। इवन मैंने सुसाइड करने की कोशिश की, मैंने वो छोड़ दिया, मैंने कन्वर्जन करने का असफल प्रयास, मतलब मैं जोक भी कर सकता था, क्योंकि मैं इतना गुस्से में था कि उसके खिलाफ कुछ भी करना चाहता था। और मेरे ख्याल से मेरे भीतर में ऐसी प्रतिक्रिया और ऐसी हिंसा थी कि चूंकि मैं शायद मैं हथियार उठाता तो कुछ भी कर सकता था, लेकिन वो नहीं किया। लेकिन मैंने बहुत लंबे समय तक फिर उस बात को हर मंच पे उठाना शुरू किया। और अंत में ये हुआ कि एक डेढ़ साल बाद उन्होंने मेरे से कन्नी काटना शुरू कर दिया। तो आप ये मान के चलिए कि मैंने एक तरीके से नहीं छोड़ा, क्योंकि मैं तो सवाल उठा रहा था हर जगह पे, उन्होंने ही मेरे को एक तरीके से छोड़ दिया। उनको लगा कि ये पागल जैसा आदमी हो गया और ये माहौल बिगाड़ रहा है जगह जगह पे, इससे अच्छा है कि ये आए ही नहीं तो ठीक होगा। तो ऐसे उनके साथ जो था वो संबंध खत्म हुआ।
ये जो आपके भीतर से जो एक हिंसात्मक प्रतिरोध बहुत अंडरस्टैंडेबल है कि ऐसा इंसान को फील हो ऐसे अनुभव के बाद, ये इससे आप कैसे जूझ पाए? ये कहाँ से शक्ति आई कि आप उस समय उस क्रोध और उस पीड़ा, मानसिक पीड़ा के कारण आप हिंसक नहीं हुए? आपने कभी इस पे आ, सोचा है कि कहाँ से आई ये ताकत कि आपने हिंसा नहीं की?
आ, आ, मुझे नहीं मालूम कि ये क्या था, लेकिन चूंकि एक और वातावरण मुझे घर में मिला और वो था आ, मेरे घर का वातावरण सूफीज्म का एक वातावरण है, कबीर पंथी वातावरण है। तो हम रामदेव बाबा, ये ये पतंजलि वाला रामदेव नहीं, <laughs> जैसलमेर में जो रुनेजा में बाबा रामदेव हैं जो 600 साल पहले हुए, और वो निजारी संप्रदाय के संत थे, उनकी पूजा पाठ करने का मेरे घर में मंदिर था और मेरी कई पीढ़ियां, पांच पीढ़ियां उसका पूजा पाठ करती रही। तो घर में एक स्वाभिमान का माहौल तो था, लेकिन साथ साथ ये बातें भी होती थी कि दया धर्म का मूल है, हिंसा नहीं करनी चाहिए, जीव जानवर को नहीं मारना चाहिए, तो वो भी था। जैसे मेरे पिताजी यू अन्याय के खिलाफ लड़ने के लिए सब चीजें करते थे और उन्होंने अपना लाइसेंसधारी बंदूक भी उन्होंने लिया, लेकिन आज तक उन्होंने किसी पे फायर नहीं किया, वो <laughs> बंदूक उन्होंने चलाई नहीं कहीं पर भी। और मुझे याद है मेरी माँ कहती है कि बचपन में आ, मैं जब ज्यादा बीमार हो गया तो किसी ने सजेस्ट किया कि एक जानवर होता है उसको मार के पानी में घोट के पिला देने से ये ठीक हो जाएगा। तो मेरे पिताजी ने कहा कि एक जान को बचाने के लिए दूसरी अगर जान लेनी पड़े तो अच्छा है कि एक जान चली जाए, तो उन्होंने वो नहीं करने दिया। तो वो आ, वो बड़े यूं कठोर नजर आते हैं, अभी भी कठोर नजर आते हैं, लेकिन भीतर से उन्होंने कभी हिंसा नहीं की। और वो तो आजीवन शाकाहारी भी रहे और बहुत सारी चीजें उन्होंने उस रूप में भी की। तो वो हर तरह की हिंसा के यूं खिलाफ में थे, लेकिन इस चीज के विरोध में थे कि कोई मारे तो मार खा के घर में ना आया जाए, मतलब उसका प्रतिरोध किया जाए। तो प्रतिरोध तो सिखाया उन्होंने, लेकिन शायद उन्होंने हिंसा नहीं सिखाई। तो वो भीतर अवचेतन में कहीं कहीं वो था, जो घर में बातें होती थी या घर पे जो वीणा पर जो भजन किए जाते थे, उन भजनों में जो बार बार यही बातें की जाती थी कि सभी जीवों के प्रति दया रखी जानी चाहिए और किसी को मारना नहीं चाहिए। तो ये जो बातें थी, मुझे लगता है कि इन चीजों से कहीं भीतर जमा हुआ था अहिंसा का भाव, और वही शायद मुझे मुझे किसी को किसी को थप्पड़ मारने जैसा भी नहीं बनाया अभी तक। मैं शिक्षक रहा तब भी मैंने बच्चों के साथ कोई मारपीट नहीं की, और इतने साल के हमारे दाम्पत्य जीवन में हम दोनों पति पत्नी चिल्ला के भी नहीं बोले आपस में। मतलब हिंसा तो बहुत दूर की बात हो जाएगी। और और मैं सामाजिक क्षेत्र में तो बाद में आया जहां मेरे को पितृसत्ता की समझ आई, स्त्री पुरुष समानता की समझ आई, लेकिन मुझे ये समझ थी कि किसी भी इंसान को मारपीट तो कम से कम ना करनी चाहिए, और इतना भी बुरे तरीके से उसके साथ ट्रीट भी नहीं करना चाहिए कि उसको इतना बुरा लगे जो हिंसा से, मतलब वो हिंसक हो जाए।
हम्म। ये डायमंड इंडिया वाला जो आपका जिंदगी का और आपके काम का जो फेज है, थोड़ा उसके बारे में बताइए कि ये डायमंड इंडिया का पहले तो ये विचार कहाँ से आया और इसका क्या मतलब रहा डायमंड इंडिया?
हाँ, कई बार लोगों को लगता है कि ये हीरे के व्यापारियों का <laughs> मैगजीन होगा, <laughs> लेकिन ऐसा नहीं है। आ, हुआ ये कि आ, मैं जब ये सब चीजों से निकला बाहर RSS, और फिर मैं छात्र राजनीति में गया, और आप जानते हैं कि छात्र राजनीति में कॉलेज और यूनिवर्सिटी के कैंपस में किस तरह की लड़ाइयाँ होती है। तो वो सब भी चीजें चली और वो वहां भी मैंने कई प्रकार की आपसी झड़पें देखी, लेकिन मैं उनसे भी थोड़ा दूर रहा। तो ये सब करते करते फिर और कुछ चीजें करी, कुछ विभिन्न प्रकार के जो भी संगठन हो सकते थे उनमें जाने का, लेकिन मैं गुस्सा तो मुझ में बहुत था। आ, मैं ये कह सकता हूँ कि बाहर से ये दिखाना लेकिन उसको अंदर जज्ब करना गुस्से को, और बाहर मीठे बने रहना, ये जो दोहरापन था मुझे लगा कि ये बहुत चलता था। तो एक बार मैं, ये उन्नीस सौ नाइन्टी नाइन, नाइनटीन नाइन्टी नाइन की बात होगी, मुझे एक सूफी संत से मिलने का मौका मिला और मेरे मित्र अलाउद्दीन बेदिल मुझे लेके गए, क्योंकि उनको लगता था कि ये बहुत गुस्से।
ये कहाँ की बात, ये Bhanwar जी ये कहाँ था, कहाँ हुई ये मुलाकात?
हाँ, ये मुलाकात अहमदाबाद में दानी लीमड़ा एक जगह है वहां पर। उनका नाम था मोहम्मद हनीफ, मोहम्मद हनीफ रहमान मस्तान सैलानी, बहुत लंबा सा नाम था, आ, लेकिन उनको लोग कहते थे सैलानी सरकार। तो वो मेरे मित्र अलाउद्दीन बेदिल मुझे उनके पास ले गए और कहा कि वो बहुत अच्छे संत हैं और आपका ये बहुत जो चल रहा है जिंदगी जो उछल उथल फुथल चल रही है, इसमें आपको अच्छा लगेगा। और चूंकि <coughs> मेरा एक वातावरण कबीर पंथ का, सूफीज्म का, रामदेव पीर का तो रहा ही, तो मेरे लिए कोई बहुत ज्यादा अपरिचित चीज नहीं थी सूफियों के यहाँ, साधु संतों के यहाँ जाना ना। मेरे घर में भी बहुत सारे साधु संत आते रहते थे, तो लेकिन कोई मुस्लिम संत से मेरा पहला एक तरीके से मुलाकात हो रहा था। तो मैं गया उनके पास और वो उनको देखा तो जो संतों की, साधुओं की छवि थी मेरे दिमाग में कि थोड़े मोटे ताजे और बिल्कुल चमचमाते हुए, मोटा सा पेट निकला हुआ और भगवा कपड़े पहने हुए और आशीर्वाद की मुद्रा में हाथ उठा हुआ, तो वो कुछ भी नहीं था उनका। वो एक लुंगी पहने हुए बिल्कुल बुजुर्ग से इंसान और शायद दो दिन से नहाए नहीं थे, बाल वाल भी ऐसे ही हो रखे थे और एक खाट पर वो सोए हुए थे। फिर हम लोगों ने मतलब बेदिल साहब ने उनको सलाम किया तो वो उठे और उठते ही उन्होंने बोला कहाँ से आए, क्यों आए, कौन हो, क्या हो, और वो ऐसे ऐसे पूछना शुरू कर दिया। वो वो मूलतः महाराष्ट्र के थे, अनसिंह वासिम जिले के। तो वो मराठी मिक्स हिंदी में इतना तेज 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 बोल रहे थे कि कुछ ही मुझे तो समझ में नहीं आया। और मैंने कहा ये ये कौन आदमी है जो, फिर उन्होंने मुझे इशारा किया यही है वो। तो फिर उन्होंने पूछा क्या करने आए, तो बेदिल साहब ने ये कहा कि आपके दर्शन करने आए। तो उन्होंने कहा दर्शन तो खुदा का होता है, मेरा क्या दर्शन करना, और निकलो बाहर, भागो यहाँ से। और उन्होंने एक तरीके से धक्का मारते हुए से हमको उनके उस फ्लैट से बाहर निकाल दिया। तो जब सीढ़ियों से हम नीचे उतरते, मुझे लगा ये क्या संत, साधु संत है, मतलब इतना गुस्सा और कुछ पूछा ही नहीं और भगा और दिया, और दो तीन दिन से नहाया हुआ आदमी भी नहीं है, कुछ कपड़ा भी ढंग से नहीं पहना। तो मेरी संत वाली छवि नहीं बनी उस आदमी के प्रति। लेकिन जब नीचे उतर रहे थे तो उन्होंने मेरे कंधे पे हाथ रख दिया और कंधे पे हाथ रख के मुझे कहा कि बहुत गुस्सा करते हो। और फिर मुझे उन्होंने ये भी कहा कि जात जात को एक करो, पूरी दुनिया को किताब लिख लिख करके संदेश करो और इंसान भारत के पत्थरों को हीरा बनाओ, ऐसा उनका ये कहना था। तो उन्होंने जो ये शब्द कहे और हाथ रखा और उन्होंने मुझे देखा और मैंने उनको देखा, ये हमारा पाँच एक मिनट का कुछ मुलाकात रहा, लेकिन मैं एकदम से प्रभावित हो गया। मुझे लगा ये कैसे, क्योंकि इन्होंने तो मुझे कुछ बात ही नहीं किया, मुझे पूछा ही नहीं, ये इनको क्या मालूम है कि मैं बहुत गुस्से में हूँ या मैं क्या करना चाहता हूँ, मुझे क्या करना चाहिए। लेकिन फिर मुझे लगा कि हाँ, ये शायद कोई एक जिंदगी की दिशा हो सकती है कि सबको एक करने के लिए हम कुछ काम कर सकते हैं। तो फिर मैं तब तक मैं सरकारी टीचर हो गया था, फिर मैं लौटा और मैंने इस्तीफा दिया और डायमंड इंडिया, वो भारत के पत्थरों को हीरा बनाओ, तो भारत और हीरा <laughs> मिला करके वो डायमंड इंडिया नाम का एक मैगजीन हमने निकालना शुरू किया, क्योंकि उन्होंने कहा किताबें लिखो और लोगों के बीच में पहुंचाओ। तो फिर वो मासिक पत्रिका शुरू हुई दो हज़ार में, अगस्त में, और उसके जरिए मैं सोचता हूँ कि उसके जरिए इतने लोगों से मुलाकात हुई, देश भर के सामाजिक क्षेत्र के लोगों से, बहुत और लोगों से। मुझे लगता है कि मैं शिक्षक ही रहता तो मैं शायद थोड़ा ठीक और शिक्षित हो जाता, वरिष्ठ अध्यापक हो जाता या प्रिंसिपल हो जाता, जिला शिक्षा अधिकारी तक चला जाता, लेकिन मैं इतने लोगों से नहीं मिल पाता, जो मैं सीखा ये नहीं सीख पाता। तो डायमंड इंडिया मेरे लिए बिल्कुल एक ऐसा प्रवेश द्वार बन गया जिसका संपादन करते हुए मैंने इतने नए विचार जाने, सीखे, और मैं मानता हूं कि वो एक रास्ता था, उससे दूसरे भारत के पत्थर हीरा बने या नहीं बने, और मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं हीरा बन गया, लेकिन मैंने कम से कम मेरा जो खुरदरापन था वो थोड़ा कम हुआ और मुझे समझ में आया कि क्या होता है ये समता, समानता, स्वतंत्रता। क्योंकि उससे पहले बाबा साहब को मैं पढ़ चुका था, बुद्ध को भी पढ़ने लगा था, कबीर तो घर में थे ही, लेकिन जो समझ में आना शुरू हुआ, क्योंकि वो केवल थियरी पढ़ रहे थे, वो जो थियरी थी वो फिर प्रैक्टिकल में जो आने लगी, फिर यहाँ ये सब चीजें हुई। और उसी दरमियान फिर मैं अरुणा जी का इंटरव्यू करने गया, अरुणा राय जी का, और वो इंटरव्यू, अब तो मैं उस इंटरव्यू को सुनता हूँ तो मुझे खुद को भी हंसी आती है कि कितना बचकाना था वो, कि <laughs> उनसे क्या क्या पूछा मैंने। वो वो जो मैं उनके पास गया और गया तो मैं जर्नलिस्ट के नाते था, लेकिन मैं लौटा तो मैं एक्टिविस्ट के रूप में हो गया। तो फिर यात्रा एक सामाजिक क्षेत्र की भी चली।
डायमंड इंडिया आपने कब तक निकाला मैगजीन?
2012 तक निकाला। फिर हमने एक डिजिटल प्लेटफॉर्म शुरू किया, खबरकोश डॉट कॉम, और उसके बाद में वो जो वेबसाइट थी वो कुछ हैक वगैरह हो गई तो करप्ट हो गई और रिस्टोर नहीं हुई, तो फिर हमने दूसरा एक शुरू किया Shunya Kaal dot com, zero hours. तो अभी हम Shunya Kaal के नाम से वेबसाइट और एक यूट्यूब चलाते हैं, और उस यूट्यूब पे लगभग एक लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं और हमने लगभग 600 वीडियोस उस पर अपलोड किए हैं, अलग-अलग आंदोलनों के, अलग-अलग ग्राउंड रिपोर्टिंग के।
अच्छा।
चूंकि आजकल मैं थोड़ा सा कम उसके लिए समय दे पाता हूँ, क्योंकि और भी कई चीजें करनी होती है तो इस वजह से, लेकिन फिर भी हर हफ्ते एक दो वीडियो वीडियो वगैरह हम बना करके या कुछ आर्टिकल्स हम उसमें डालते हैं। तो अभी इस रूप में काम चल रहा है।
तो ये इतने बरसों के अनुभव के बाद और ये पिछले मान लीजिए हम 20 साल की अगर बात करें, इस समाज में आपके अनुभव में हिंसा बढ़ी है कि वैसे की वैसी है जैसे पहले थी?
आ, मुझे लगता है कि आ, लोगों को आ, समाज में हिंसा तो बढ़ी है, आ, और हिंसा इसलिए बढ़ी है क्योंकि खासतौर पे मैं ये देख रहा हूँ कि जब लोग न्याय और समानता के लिए संघर्ष करना शुरू करते हैं या लड़ाई या उसकी मांग करते हैं, तो जो लोग बराबरी नहीं चाहते हैं उन लोगों की तरफ से हिंसक दमन शुरू होता है। मेरा मानना है कि कई प्रकार की हिंसाएं बढ़ी है। स्टेट का एक हिंसा दिखती है, सोसाइटी में वर्चस्व जो कायम रखना चाहते हैं उन लोगों की हिंसा नजर आती है, और एक नई किस्म की हिंसा जो मैं देख रहा हूँ पिछले पाँच छह साल से या उससे भी ज्यादा सालों से, वो सोशल मीडिया पर दिखती है आपको। वो जो साइबर आर्मीज बनी हुई है, आईटी सेल बने हुए हैं, वो ट्रोल करते हैं, ऐसी गालियां देते हैं। क्योंकि जब मैं इस सोशल मीडिया पे आया, मैंने लगभग 2006 में फेसबुक पर अकाउंट बनाया था और मैं एक तरीके से 2011 के बाद बहुत एक्टिव रहा।
मैंने अपना सारा लेखन और एक तरीके से मेरे लिए फेसबुक मेरी डायरी, दैनिक डायरी लिखने जैसा है। तो मैं हर दिन उस पर चीजें लिखता हूँ कि मैं कहाँ गया, किससे मिला, किसने क्या मदद की हमारे आंदोलन की, या इवन आज हमने क्या खाना खाया, कौन से इलाके में हम थे, किस तरह के लोगों के बीच गए, और ज्यादातर लोगों की आवाज उठाने का एक माध्यम हमने उसको बनाया। तो और अन्ना आंदोलन उस समय चल रहा था। मुझे याद है कि कुछ डिफरेंसेस जो हमारे थे उस मूवमेंट के साथ, बहुजन पर्सपेक्टिव से, जन लोकपाल के साथ, तो उनको मैंने उस समय लिखना शुरू किया वहां पर। और जो अन्ना हजारे जी की जो टीम थी उसको बहुत बुरा लगा उन सारी चीजों को। उन्होंने मुझे मानहानि का नोटिस तक दे दिया था उस बात को लेकर के। लेकिन मैंने एक सीरीज लिखी पूरी, और उसमें एक आर्टिकल लिखा था मैंने, अन्ना हजारे के आंदोलन का सांप्रदायिक चेहरा। उसमें जो दक्षिणपंथी समूहों की जो उपस्थिति थी और उसके जो दूरगामी खतरे थे, मैंने उस समय उस बात को कही। आज ज्यादातर लोग उस बात को मानते हैं कि वो आंदोलन किस तरीके से कुछ लोग थे जो उसको प्रायोजित कर रहे थे और उसका असर आज क्या पड़ा।
दक्षिण दक्षिणपंथी से मतलब?
दक्षिणपंथी से मेरा मतलब ये है कि सीधे सीधे तौर पे RSS बीजेपी के जो ऑर्गेनाइजेशंस थे, हिंदू धर्म सेवा संघ और इस तरह के कई सारे अलग अलग नाम के, लेकिन वो मूलतः RSS से जुड़े हुए ऑर्गेनाइजेशन थे। और उस आंदोलन में संख्या लाने से लगा के भोजन की व्यवस्था करने से लगा के कई चीजों में उनकी बहुत मौजूदगी थी, रिसोर्सेज की और लोगों की। तो मैं बस उन उन कनेक्शंस को ढूंढ करके मैंने वो लिखा था। लेकिन खैर वो एक अलग विषय है। मैं ये कह रहा था कि सोशल मीडिया का जब मैंने उपयोग शुरू किया तो वो एक गंभीर मंच के रूप में उस समय था और हम उसमें बहुत सारे अच्छे मित्र खोज पाए, एक स्वस्थ परिचर्चा उस पर होती थी। अब वो संभव नहीं है। पिछले चार पांच सालों में वहां आप कोई भी असहमत विचार रखिए, उसके बाद गाली के अलावा कुछ भी नहीं। सीधे गाली देते हैं, धमकी देते हैं, मारने पीटने की। और वो गाली गलौज से भी थोड़ा ज्यादा हो गया है कि वो गालियां जो स्क्रीन पे दी जा रही है, अक्सर वो गली मोहल्ले की लड़ाई में बदल जाता है। और कैसे जो जाते हैं कि आपने ऐसे कैसे लिख दिया, हमारे धर्म की भावनाओं का आहत हो गया, या हमारी जाति को ये कम करके दिखा दिया, तो मुकदमा दर्ज हो जाएगा, आप उस मुकदमे से फिर लड़ते रहिए। तो हिंसा व्यापक हुई है, लेकिन मैं ये मानता हूं कि एक और चीज जो हुई इस दरमियान, क्योंकि हिंसा बढ़ी है, इसलिए समाज में अहिंसा की जरूरत बहुत बढ़ गई है। पहले इतनी चर्चा अहिंसा की भी नहीं थी, क्योंकि हिंसा तो थी और एक आजादी के आंदोलन में अहिंसा एक बहुत बड़ा मूल्य के रूप में था वहां, लेकिन उसके बाद के दिनों में लोगों को लगा कि अब, अब तो अपना राज है, अब कौन हिंसा कर रहा है, किस पे हिंसा कर रहा है। लेकिन अलग-अलग रूप में हिंसा जारी रही। कानून, कई कानून ही ऐसे बने जो खुद ही हिंसक थे, लोगों को कमजोर कर रहे थे या लोगों को जेल में डाल रहे थे, या आ, कई सामुदायिक लड़ाइयां जब आपस में हुई तब भी हिंसा हुई। आ, लेकिन आ, अहिंसा को उस रूप में, जैसे बीच के दिनों में कभी कभी लगता था कि शायद अहिंसा, गांधी और ये सब मूल्य अप्रासंगिक हो गए हैं, अब इनकी जरूरत नहीं बची। लेकिन अब मैं ये देखता हूँ कि जितना नफरत फैल रही है, जितना हिंसा फैल रही है, जितना खून खराबा हो रहा है, लोगों को लगने लग रहा है कि ये तो कोई दुनिया नहीं है, अब इसमें कैसे रहा जाएगा। तो अगर इससे बचना है तो जाना तो पड़ेगा उस जगह जहां शांति से जी सके, जहां हिंसा नहीं हो, जहां हमारा कोई परिजन कहीं जा रहा है तो वो सुरक्षित घर में लौट के आ जाए, या हम भी जाए तो किसी गोली और लाठी का शिकार नहीं
जो आप कह रहे हैं कि अहिंसा की जरूरत भी उभरी है, उससे लोग ये hatred को भी छोड़ने को तैयार हो रहे हैं कि नहीं?
बने। hatred को छोड़ने को तैयार हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, मैं इस बारे में कुछ आ, आ, कुछ कुछ नतीजा नहीं नतीजे पे नहीं पहुंचा हूं, क्योंकि आ, मुझे कई बार लगता है कि हिंसा की के विरोध या नफरत में अहिंसा को प्राप्त को भी लोग चाहते हैं। तो घृणा एक ऐसा चीज है, उसकी उपस्थिति बहुत कई रूपों में है हमारे बीच में।
सॉरी सॉरी Bhanwar जी, ये फिर से एक बार कहिए, नहीं समझ आया मुझे।
वो हाँ।
आपने जो पहले कहा ना कि हिंसा के विरोध का के बारे में, अगर वो पॉइंट आप एक बार फिर से कहें।
हाँ। मैं ये कह रहा हूं कि कई बार हिंसा, हिंसक समूह और हिंसक चीजों के प्रति भी हमारे मन में इतनी नफरत है कि उनकी नफरत, उनको जो हम नफरत करते हैं, हम ये सोचते हैं कि शायद ये अहिंसा की तरफदारी है, जबकि शायद वो ऐसा नहीं है, क्योंकि <laughs> अंत में हम भी नफरत कर रहे हैं। और मैं कई बार सोचता हूं कि क्या मेरा आचरण अहिंसक है, तो मुझे लगता है कि नहीं है, क्योंकि मैं जब लिखता हूं तो मैं हिंसक समूहों के खिलाफ, अन्यायपूर्ण चीजें करने वाले के खिलाफ, जातिगत द्वेषता, ये जो भेदभाव करते हैं उनके खिलाफ, उनके विरोध में लिखते लिखते मैं खुद कई बार शाब्दिक रूप से बहुत हिंसक हो जाता हूँ, और कहीं न कहीं मेरे भीतर की हिंसा वहां थोड़ा उसको एक सराहना, एक एक मलहम सा मिल जाता है कि चलो उन्होंने ये किया, मैंने ये कर दिया उनके साथ। तो ये जो सूक्ष्म तरीके की हिंसा है अंदर और ये घृणा में अभिव्यक्त होती है। अभी ये तलवार में नहीं अभिव्यक्त होती है, मेरी कलम में अभिव्यक्त होती है। जब मैं किसी का जवाब दे रहा हूँ जो मेरे से असहमत लोग हैं, तो मैं उसमें मेरा जो बोलने का तरीका है वो बहुत टॉन्टिंग वाला हो जाएगा। मैं बहुत तंजिया लहजे में बात करूंगा, चार लोग ताली बजाएंगे, कुछ लोग हंसेंगे और वो व्यक्ति जिसने सवाल पूछा है वो पूरी तरीके से पस्त हो जाएगा और मैं उसको अपनी जीत मानता हूँ। तो मुझे लगता है कि क्या मैंने हिंसा की या नहीं की, और तब मुझे शायद घंटे, दो घंटे, पांच घंटे बाद एहसास होता है कि ये तो ठीक नहीं किया। हाँ, उस समय शायद मैंने अपने आप को विजेता के रूप में प्रस्तुत कर दिया, लेकिन उस व्यक्ति का कोई सवाल था और वो मुझसे सहमत नहीं था और उसने सवाल इतने लोगों के, जो बहुत सारे सहमत लोगों के बीच में उसने खड़े होकर के सवाल खड़ा करने की जो ताकत दिखाई, मैंने उस ताकत को कुचल दिया। वो भले ही मैंने बहुत सोफिस्टिकेटेड शब्दों में कुचला, बहुत शब्दों का एक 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 जाल बुना जिसमें मेरी हिंसा झलकनी नहीं चाहिए। तो मुझे कई बार लगता है कि मैं बहुत धूर्त किस्म का हिंसक व्यक्ति हूँ, जो मैं शातिर तरीके से कर रहा हूँ और मैं दिखा नहीं रहा हूँ। तो मैं मैं कई बार रिविजिट करता हूँ ऐसी चीजों को और मुझे लगता है कि अभी बहुत काम करना बाकी है। शायद हम अहिंसा बड़ी चीज है। मेरा मैं मैंने इसीलिए आपसे बातचीत में भी कहा कि वो केवल मारकाट की अनुपस्थिति अहिंसा नहीं है। अगर हम किसी को पीट नहीं रहे हैं, हम किसी को गाली नहीं दे रहे हैं, ये ऐसा करना मात्र अहिंसा नहीं है। जब मैं किसी को कैसे देख रहा हूँ, क्या मैं उस पर विजेता बनना चाहता हूँ, मैं उस पर नियंत्रण करना चाहता हूँ, किसी के संसाधनों को छीन लेना चाहता हूँ, या मैं स्थापित होकर के और मैं चाहता हूं कि सब कोई मेरी बात को माने, ये जो आधिपत्य का भाव है, ये जो नियंत्रण का भाव है, सब कुछ अपने पास ले लेने का जो भाव है, मुझे लगता है इसके भीतर जो हिंसा छिपी हुई है, और ये बहुत सूक्ष्म किस्म की हिंसा है और ये बहुत ज्यादा है, और इस किस्म की हिंसा का आज बोलबाला है। और बस मैं तो ये मानता हूं कि मैं अहिंसा को सीखने की कोशिश कर रहा हूं या समझने की कोशिश कर रहा हूं। <laughs> मैं बिल्कुल भी आज भी मुझे नहीं लगता है कि अहिंसा के रास्ते पर या अहिंसा की तरफ भी मेरा कोई पहला कदम भी गया। हाँ, मैं ऐसे लोगों के साथ रहा हूँ, अभी भी निरंतर मैं ऐसे लोगों से और ऐसे कार्यक्रमों का हिस्सा बनता हूँ जहाँ अहिंसा के बारे में लोग सिखाते हैं, पढ़ाते हैं, समझाते हैं। लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि नहीं, आ, मैं अभी शायद बुनियादी कोर्स भी पूरा नहीं किया मैंने। अभी मैं विद्यार्थी तो हूँ, पर मैं अपना बस्ता लेकर के पहुंचा ही हूँ, अभी मेरा, मेरी पढ़ाई शुरू नहीं हुई। तो आचरण में आना तो मुझे नहीं लगता पता नहीं कब होगा, पर हो तो बहुत अच्छा होगा।
पर वो कहा भी गया है ना कि जो लग गया वो ही बन गया, तो इसीलिए ये लगे रहो का हमारे यहाँ बड़ी प्राथमिकता है।
अच्छा ये ये बताइए कि आपका ये, क्योंकि आपका खास विशेषकर पूरे दायरे का आपका अनुभव है, हिंसा से लेकर अहिंसा की कोशिश तक।
जी।
तो जो आज का नौजवान है मतलब देखिए जैसे अब आप अपने पंद्रह साल की उम्र की मानसिकता को याद याद करते हैं और आज का जब आप नौजवान देखते हैं, जो एक बिल्कुल सहज रूप से उसको ये तो समझ आ रहा है कि भाई ये सभी प्रकार की हिंसा जो आपने अभी डिस्क्राइब की, उसमें तो रास्ता नहीं है, लेकिन उसको भी नहीं समझ आ रहा कि कईयों को ऐसा लगता है कि पर अहिंसा कैसे प्राप्त की जाए या अहिंसा का रास्ता कैसे लिया जाए। तो ये आज के नौजवान को जो इस विडंबना से जूझ रहा है, उसको आप क्या कुछ अपना अनुभव आ, मतलब बांटें या आप उससे क्या अपनी इंसाइट्स शेयर कर सकते हैं जिससे उनको एक अंदरूनी ताकत मिले नौजवान? I know आप लिखते तो रहते हैं, पर ये हमारे मंच पे आप क्या कहेंगे?
जी। मुझे नए नौजवान पीढ़ी में जो ये चीजें आ रही है उसको लेके कभी-कभी मुझे भय होता है। और मुझे लगता है भय नहीं होना चाहिए, क्योंकि भय हिंसा का उद्गम है। चाहे जितना हम डरते हैं उतना ज्यादा हम हिंसक हो, हो जाते हैं, क्योंकि डर हिंसा को पैदा करता है। लेकिन भय इस रूप में है कि आजकल मैं देखता हूं कि गांवों में, शहरों में अलग-अलग जाति के युवा अपनी-अपनी कम्युनिटी का आर्मी बना रहे हैं, सेना बना रहे हैं। तो हर जाति का भारत में एक आर्मी बन गया है और वो ये सिखा रहे हैं कि अब हमें लड़ना पड़ेगा, अब हमें कानून, संविधान, पुलिस, फौज, इन पे भरोसा नहीं करना है, क्योंकि हमारी जाति को बहुत दबाया जा रहा है, हमारी कौम को बहुत दबाया जा रहा है, हमारे धर्म को बहुत वो किया जा रहा है। तो अगर हमारे धर्म की, जाति की, कौम की, सभ्यता, संस्कृति, नारियों की रक्षा करनी है तो हमें रक्षक की छवि में आना, रक्षक की भूमिका में आना पड़ेगा। तो हमारे पास हथियार होने चाहिए, हमको लड़ना चाहिए, हमको वर्जिश करना चाहिए, सीखना चाहिए। तो ये जो विभिन्न तरह की सेनाओं की मौजूदगी हो रही है, इसमें जो युवा पीढ़ी, और युवा में भी मुझे लगता है कि ज्यादातर पंद्रह से पच्चीस साल के यूथ इसमें आ रहे हैं, ये खतरनाक स्थिति है और ये बहुत बढ़ती जा रही है। और मैं निरंतर इन चीजों से टकराते रहता हूँ। मैं कई बार लिखते लिखते लोगों के साथ बहुत लड़ाइयाँ हो जाती है, जब मुझे लगता है कि कई ऐसे अहिंसक लोग जिन्होंने अहिंसा की बात, आज अगर कोई कहते है कि हम गांधी शांति आर्मी बना रहे हैं, तो बहुत विरोधाभास की बात है कि आप गांधी जी का नाम भी इस्तेमाल कर रहे हैं और शांति के लिए आर्मी बना रहे हैं, तो मतलब आप क्या करेंगे? जबरदस्ती लोगों की बंदूक से शांति स्थापित करेंगे, मार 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 के शांति थोड़ी ना स्थापित हो सकती है। लेकिन ये इस तरह का जो चीजें हो रही है, विभिन्न प्रकार के साधु संतों के नाम पे आर्मियां बन रही है।
ऐसे समाज सुधारकों के नाम पे आर्मियां बन रही है, और जिनका जीवन का दर्शन और उपदेश जो था वो बिल्कुल इस चीज के खिलाफ था। अगर कोई महावीर के नाम पर सेना बना ले और बुद्ध के नाम पे सेना बना ले, अंबेडकर के नाम पे आर्मी बना ले, भीम आर्मी, पता नहीं क्या क्या आर्मियां बन गई है, उधर सब प्रकार की आर्मियां बनी चुकी है और सबका अपना हथियार है, कोई फरसा लेके खड़ा है, कोई तलवार भेंट कर रहा है। तो ये जो नौजवानों को सिखा रहे हैं हम, और फिर उसमें ये एक तरह का, ये जो आज जो एक सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के नाम पर हम लोगों को ये सिखाने में लगे हुए हैं कि लड़ना बहुत जरूरी है, मतलब लड़ने के मायने या संघर्ष परिवर्तन वाले संघर्ष नहीं, बल्कि आपको हथियार लेकर के लड़ना है, क्योंकि अब रास्ता हिंसा से निकलेगा। तो ये जो हिंसा से रास्ता निकालने की बातें जो कही जा रही है, वो दंडकारण्य से लगा करके और दिल्ली जंतर मंतर तक खड़े होकर के विभिन्न विचारधाराओं के लोग इस बात पर एक मत है कि रास्ता हिंसा से निकलेगा। तो मुझे लगता है कि ये सबसे खतरनाक लगता है मुझे, क्योंकि लड़ाई किसी मसले का हल नहीं हो सकता है। लड़ाई खुद एक मसला है, हिंसा खुद में एक बहुत बड़ी समस्या है। समस्या किसी भी चीज का समाधान कैसे हो सकता है? लेकिन ये जो हम नौजवान पीढ़ी के भीतर भर रहे हैं और साथ में उनको ये भी कह रहे हैं कि अहिंसक होना कायर होना है और हिंसक होना, किसी की जान लेना, किसी का खून पी जाना, किसी से नफरत करना आ, आ, एक अच्छी चीज है या पुरुषार्थ की चीज है, मर्दानगी की चीज है। ये जो मूल्य हम स्थापित कर रहे हैं समाज के भीतर, ये बहुत भयानक गृह युद्ध के संकेत हैं। और अंत में हम शायद रक्तपात के बाद, खून की नदियां बहाने के बाद उस चीज को समझेंगे जिसको हम पहले समझ सकते हैं। और भारत में हिंसा के अहिंसा केवल गांधी जी तक नहीं सीमित है, वो उसका विचार तो बहुत पीछे जाएंगे आप पुरातन चीजों में, तो कई और लोग हैं भारतीय पूरे इस वैचारिक इस चीज में जहां पर अहिंसा की बात की गई। तो उस विचार को हम क्यों नहीं क्यों नहीं ले पा रहे हैं? मुझे ये बहुत कचोटता है और मुझे कई बार लगता है, मैं बहुत मंचों पर आजकल कहते रहता हूँ कि देखिए, हिंसा वाली चीज कहीं कही जाएगी तो मैं उसका समर्थन नहीं करूंगा, मैं घर पे बैठ जाऊंगा, मैं एक्टिविज्म से संन्यास ले लूंगा, मैं सामाजिक परिवर्तन के काम से दूर चला जाऊंगा, मैं किसी जंगल में जाके बैठना पसंद करूंगा, लेकिन मैं हिंसा की किसी भी गतिविधि को मैं उसका समर्थन नहीं करूंगा। मेरा मेरा पूरा भरोसा संविधान में।
लोकतंत्र में और अहिंसक कार्रवाई में है। वो उसके लिए चाहे सामने स्टेट गोली चला रहा है, जेल ले जा रहा है, फांसी दे रहा है, ये उसके अपने तौर तरीके हैं, वो कर रहा होगा। या कोई आर्मी बना रहा है, कोई जाति कुछ कर रही है या कोई धर्म कुछ कर रहा है, उससे मैं नहीं सीखूंगा। मेरा ये मानना है कि मैं ये, इस पे मुझे पक्का यकीन हो गया कि न तो नफरत, न घृणा और न ही हिंसा कोई चीज को बदल सकती है। संवाद के अलावा कोई रास्ता नहीं है, बात के अलावा कोई रास्ता नहीं है। और बात भले ही वो जो हम जैसे नहीं है, भले ही जो हमारे खिलाफ हैं, हमसे असहमत हैं, उनके साथ कैसे संवाद किया जा सकता है। और हमने थोड़ी शुरुआत करी राजस्थान में ऐसी दो तीन साल पहले। यहाँ राजस्थान में बहुत सारे घोड़ी पर Dalit दूल्हे बैठते हैं, उनको उतार देते हैं लोग, और कहीं पानी भरने में दिक्कत हो रही, कहीं कुछ हो रही, तो विभिन्न कम्युनिटी के लोग, जिस कम्युनिटी के लोग ये कर रहे थे ज्यादातर, उसमें से एक कम्युनिटी के साथ हमने इस तरह का संवाद किया राजस्थान में, जयपुर में। उसको हमने जयपुर संवाद नाम दिया और वो जयपुर डिक्लेरेशन भी उसका जारी किया हमने। मैंने अपनी फेसबुक पर तेरह चौदह एपिसोड में उस पूरी चीज को भी लिखा। उसके बाद अच्छा लगा हमें कि उस कम्युनिटी ने अपने युवाओं के बीच में नीचे तक ले गए वो उस बात को, और उन्होंने ये कहा कि हमें लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। और उसमें से एक अस्सी साल के वयोवृद्ध व्यक्ति जिसने इस कार्यक्रम की अध्यक्षता की, उनको जब हमने संविधान भेंट किया तो उन्होंने कहा मैं जीवन में पहली बार इस किताब को हाथ लगा रहा हूँ, क्योंकि मुझे हर बार ये लगता था कि यही ये किताब थी जिसने हमारे राजपाट छीन लिए थे, हमारी जागीरें छीन ली थी, हमारा सब कुछ छीन लिया था, लेकिन मैं इसको पढ़ूंगा। और हमने उस समुदाय के लोगों को, उनके हेडक्वार्टर में हम गए थे, तो मैं उनके लिए बुद्ध का एक तस्वीर लेके गया और मैंने उन्हें कहा कि अक्सर मैं जब लिखता हूँ जय भीम और नमो बुद्धाय, तो लोग मुझे कहते हैं कि बुद्ध भी तो क्षत्रिय थे, तो आज जब मैं चला तो मैंने सोचा कि मैं क्षत्रियों को उनका बुद्ध लौटा के आ जाऊं ताकि वो उसको अपना नायक माने। और उन्होंने उसको बहुत <laughs> अच्छे तरीके से लिया और बाद में मुझे बताया गया कि उनके कार्यालय में बुद्ध के उस तस्वीर को ठीक सामने रखा गया और उन्होंने अपना युवाओं का संगठन बनाया जिसका तीसरा उद्देश्य उन्होंने ये रखा, भारतीय संविधान को पढ़ना, समझना और उसके अनुरूप आचरण करना। तो और कई जगहों पे घोड़ी पर उतारने की बात हुई तो हमसे पहले वो लोग पहुंचे न्याय दिलाने के लिए। तो मुझे भरोसा है कि अगर हम बात करें तो बात से हल निकल सकता है, लड़ाई किसी भी समस्या का हल नहीं।
इस संगठन का नाम, इस संगठन का नाम
आ, ये ये क्षत्रिय युवाओं का एक संगठन था, क्षत्रिय युवा पुरुषार्थ संगठन जयपुर में हमने ये किया। मैं आपको उसका पूरा लिंक वगैरह भेजूंगा, लेकिन उसका अच्छा रहा। और फिर हमसे, हमने उससे ये महसूस किया कि हम विभिन्न समूहों के साथ ये डायलॉग शुरू करें जो हमसे सहमत नहीं। और हमने दिन भर की बातचीत की, उसमें आधा दिन हमने एक दूसरे का आरोप प्रत्यारोप सुने कि आप क्या सोचते हैं, क्या चीजें हैं जो आप हमसे असहमत हैं, क्या विरोध है हमारे। फिर हमने दोपहर का भोजन एक साथ किया और फिर हमने सहमति के बिंदुओं पर बात की और अंत में हमने जयपुर डिक्लेरेशन पारित किया। और वो बहुत, मैं नहीं कह रहा हूं कि उससे बहुत कुछ बदल गया, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि वो रास्ते की तरफ संकेत देता है कि ये रास्ता है, इधर जाना पड़ेगा, बात करनी पड़ेगी। हम न केवल भारत के लोग बल्कि हम दुनिया के जो लोग हैं वो हमारी तमाम असहमतियों के बावजूद अगर साथ मिलेंगे और बात करेंगे तो उसी से हल निकलेगा। नहीं तो हम कितने ही हथियार बना लें, कितनी मिसाइलें दाग दें, कितने युद्ध लड़ लें, हिंसा, युद्ध, हथियार, लड़ाइयां हल नहीं है, क्योंकि ये खुद में ही एक मसला है, खुद में ही एक आ, समस्या है और इसमें समाधान नहीं है। समाधान तो बात में ही है, समाधान तो अहिंसा का ही रास्ता होगा और अंत में व्यक्ति वहीं जाएगा, हिंसा करके जाएगा या हिंसा किए बिना जाएगा, ये तय करना।
तो इस राह में आप अपने आप को अकेला तो नहीं पाते, मुझे ऐसा लग रहा है। I think आपको आपको ये एक एहसास है कि आप एक व्यापक कोशिश का हिस्सा हैं, ये जो सब आपने अभी बातें कही उनमें। तो क्या हम उम्मीद रख सकते हैं कि ये रास्ता उजागर होता चला जाएगा?
मुझे लगता है कि <laughs> अगर मैं रजनी जी से Ahimsa Conversation में बात कर रहा हूं तो <laughs> ये भी वो एक रास्ता है, या मैं सचिन राव जी और उनके साथियों द्वारा अहिंसा के रास्ते नाम से जो उनका ट्रेनिंग चलता है उसके शिविरों में मैं जाते रहा हूँ, वो भी एक रास्ता है। या हमने जयपुर संवाद किया, या और भी जो अहिंसक कार्रवाई लोग विभिन्न प्रकार की कर रहे हैं, वो चाहे कल्चरल माध्यमों से कर रहे हैं, पॉलिटिकल टूल इस्तेमाल कर रहे हैं, या साहित्यिक तरीके से कर रहे हैं, संगठनात्मक रूप में कर रहे हैं, मैं उन सब जगह पर जाने के लिए तैयार हूँ। मेरा ये मानना है कि मैं बिल्कुल भी इसमें कोई इस तरह के बैरिकेड्स नहीं लगाना चाहता, अवरोध नहीं खड़े करना चाहता। मुझे लगता है कि कोई भी पांच व्यक्ति मिलके ये कर रहे हो कि जिससे शांति आए, न्याय आए, भाईचारा आए, बराबरी आए और अहिंसा का एक वातावरण बने, मुझे लगता है उन तमाम कोशिशों को सैल्यूट करते हुए उनके साथ जुड़ने का मेरा मन करता है। चाहे मैं कुछ कर पाऊं या नहीं कर पाऊं, वहां जाके बात ही करी जाए, उनके साथ खड़े हुआ जाए सॉलिडरिटी में, तब भी लगेगा कि ये हम कर रहे हैं। और वो जो हम बार बार कहते रहे कि एक अच्छी और बेहतर दुनिया, एक नई दुनिया संभव है, वो शायद तभी संभव है कि बहुत सारे प्रयासों को जो अलग अलग जगह पे लोग कर रहे हैं, उन प्रयासों को हम एकजुट करें, उनका शायद एक नेटवर्क बनाएं। वो नेटवर्क कोई संगठनात्मक नेटवर्क की जरूरत नहीं है, बल्कि एक दूसरे के प्रति जुड़ जाएं बिना ये सोचे कि ये क्या कर रहे हैं, इनका एजेंडा क्या होगा, इनका उद्देश्य क्या होगा, अंत में तो ये पता नहीं किसी पार्टी का है या ये संगठन आगे बढ़ जाएगा। मुझे लगता है कि अंत में संगठन, पार्टियां, देश, समाज, धर्म, विचारधाराएं इंसानों के लिए हैं। अगर और अहिंसा इंसान और मानवता को बढ़ाने का रास्ता है, वो किसी एक संगठन वंगठन को बढ़ा देगा ये तो बहुत छोटा सा उद्देश्य है, वो तो पूरा हो जाएगा, हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। मुझे लगता है कि संगठन, पार्टियां, राजनीति का बढ़ना तो बाय प्रोडक्ट है अहिंसा के बड़े उद्देश्य का, तो वो तो निकलता रहेगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बड़ा काम ये है कि मानवता बचेगी या नहीं बचेगी, और हम लड़ करके लोगों को खत्म होने देंगे या हम बिना लड़े, लड़ने के जो नुकसान है उसको समझते हुए एक ऐसे रास्ते पर जाएंगे, और फिर वो बहुत सूक्ष्म तरीके से भी नीचे बढ़ेगी। वो शायद युद्धों, हथियारों की होड़ और संघर्षों से नीचे शायद जो हम भाषा में मधुरता से लगा करके प्रेम की सघन उपस्थिति की जो हम बात कर रहे हैं, वहां तक अहिंसा जाएगी। और मुझे लगता है कि वो बहुत निर्मल <laughs> जीवन होगा, वो वो जीवन हो और हमारे जीते जी हो, तो मुझे लगता है वो बहुत अच्छा होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया,
जी, थैंक यू वेरी मच आपसे बात करके।
बहुत।